हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ संगीता। आप सबका मेरे किचन Cook with Sangita में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी व्रत के लिए एकदम डिफरेंट स्टाइल की रेसिपी जो आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी। ये एकदम डिफरेंट रेसिपी है। ये है सिंगाड़े के आटे के सैंडविच। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी है। आप इन्हें बनाएं और खाएं, आपको भी बहुत ही अच्छे लगेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं और इन्हें बनाना भी बहुत ही आसान है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन पर क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए अब जल्दी से ये रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सिंगाड़े के आटे के सैंडविच बनाने के लिए मैंने एक कप सिंगाड़े का आटा लिया है। ये देखिए, ये एक कप आटा है। अब हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक। एक चम्मच सेंधा नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये मैंने सात आठ हरी मिर्च को कूट लिया है। आप चाहे तो कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और टू टेबलस्पून हरा धनिया बारीक कटा हुआ, एक कप कद्दूकस किया हुआ लौकी। ये देखिए, ये कच्ची लौकी है जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है, ग्रेट कर लिया है। और एक कप ग्रेट किया हुआ आलू, ये भी कच्चा आलू है, कच्चे आलू को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब हम इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे और इसमें पानी डाल के इसको, इसका एक बैटर तैयार करेंगे। हमें बिल्कुल पतला बैटर तैयार करना है, तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, ऐसे पानी डाल के इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमारा बैटर रेडी है। इस बैटर को रेडी करने के लिए मैंने पूरा एक गिलास पानी यूज़ किया है। तो हमें इतना ही पतला बैटर रखना है। एक पैन में मैंने टू टेबलस्पून घी डाला है। आप व्रत में जो भी चीज़ यूज़ करते हैं आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें घी डाला है। घी हमारा मेल्ट हो चुका है और हल्का सा गर्म भी हो गया है। अब हम इसमें आधी चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा को हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो इसको हम भून लेते हैं थोड़ा सा। ये देखिए, हमारा जीरा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें दो टेबलस्पून भुनी हुई मूंगफली डालेंगे, जिनको मैंने दरदरा सा कूट लिया है। इसको भी हम 20-25 सेकंड भून लेंगे।
अब हम अपना बैटर लेंगे और बैटर को हम इसमें डालेंगे। तो ये बैटर हम इसमें धीरे धीरे करके सारा डाल देंगे और मीडियम गैस पर इसको अच्छे से भूनेंगे। गैस को मीडियम ही रखें, जिससे कि बैटर कढ़ाई में चिपके ना। इसको हमें कंटिन्यू चलाते हुए भूनना है, जिससे कि ये कढ़ाई में लगे ना। और गैस को हमें मीडियम रखना है, मीडियम गैस पर ही इसको भूनना है। तो इसको हम कंटिन्यू चलाते हुए भूनेंगे, जिससे कि ये कढ़ाई में लगे ना। तो हम इसको अच्छे से भून लेते हैं। हमें जब तक भूनना है, जब तक कि ये बैटर कढ़ाई छोड़ ना दे। ये देखिए, ये बैटर अच्छे से भुन चुका है, कढ़ाई भी छोड़ने लगा है। तो हम इसे अब दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। इस प्लेट को मैंने घी लगा के ग्रीस कर लिया है। अब हम बैटर इसमें डालेंगे। अब इसको हम एक स्क्वायर शेप में फैला देते हैं और इसको हमें ज़्यादा पतला नहीं फैलाना है, थोड़ा मोटा रखना है। जितना हमारे ब्रेड की स्लाइसेस होती है उतना मोटा रखना है। ये देखिए, इसको हमने फैला दिया है अच्छे से। अब हम इसको आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं, जिससे कि अच्छे से सेट हो जाए। ये हमारा बिल्कुल सेट हो चुका है। अब इसको हम कट करेंगे। तो एक नाइफ से इसको हम कट कर लेते हैं एकदम इक्वल साइज़ में। देखिए, इस टाइप से हमें इसको कट करना है। इसको हमने स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। ये देखिए, मैंने इसको सैंडविच की शेप में काट लिया है। ये देखिए, और इसको हमें इतना ही मोटा रखना है जितना मैंने रखा है। अब हम इनको फ्राई करेंगे। मैंने एक तवे पर दो चम्मच देसी घी डाला है जो मेल्ट हो चुका है। अब हम इस तवे पर सैंडविच को फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, एक एक सैंडविच हम इसके ऊपर रख देते हैं इस टाइप से। और गैस को हमें मीडियम रखना है। मीडियम गैस पर इसको हम सिकने देंगे। जब तक कि एक साइड से ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते, तब तक हम इन्हें सेकेंगे। तो मीडियम गैस पर हम इन्हें सेकने देते हैं। चलिए हम चेक करते हैं कि एक साइड से सिके हैं या नहीं। तो हम इसको पलट के देखते हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, एकदम गोल्डन ब्राउन कलर आया है इसका। ऐसे ही हम सारे देख लेते हैं और सबको पलट देते हैं और दूसरी साइड से भी हमें इसको इतना ही गोल्डन ब्राउन सेकना है। ये देखिए तो इन सबको हम पलट के दूसरी साइड से भी सिकने देते हैं।
चलिए हम दूसरी साइड से भी चेक कर लेते हैं। तो इसको हम पलटते हैं और देखते हैं। ये देखिए, ये दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक चुका है, एकदम गोल्डन ब्राउन है। अब हम इनको प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी भी ऐसे ही सेक लेते हैं। ये लीजिए हमारे सिंगाड़े के आटे के लौकी वाले सैंडविच बनकर तैयार हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ही हेल्दी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये ज़रूर पसंद आएँगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन पर क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए फिर मिलेंगे और नई रेसिपियों के साथ। जब तक के लिए bye bye. Thank you for watching my video. Bye bye.
घोड़ा चलते वक्त ऐसे नहीं करता, रुकते वक्त करता है। जब रुक रोकते घोड़े का अबे चल उधर। चल।